इस वीडियो में हम एक पिक्चर स्टोरी पढ़ेंगे जो के स्खूल जाने से मतलिक है, यानि गोइंग तू दे स्कूल, गोइंग का मतलब है जाना, गोइंग तू दे स्कूल, चलें हम शुरू करते हैं, आपने भी मेरे साथ पढ़ने की कोशिश करनी है, हमने इन तसावीर को देख के बताना है कि इस तस्वीर में क्या हो रहा है, इस तस्वीर में जैसा के आप देख सकते हैं एक बच्ची है जो के स्कूल के लिए तयार हो रही है यहाँ पे उसके स्कूल के जूते और बस्ता भी पड़ा है जिसमें किताबें हैं अब हम इस सेंटेंस को इंग्लिश में कैसे कहेंगे गर्ल गेट्स रेड़ी फार स्कूल गर्ल गैट्स रेड़ी फार स्कूल यानी लड़की स्कूल के लिए तयार हो रही है Girl gets ready for school अब आपने भी मेरे साथ पढ़ना है Girl gets ready for school शाबाश Girl gets ready for school यानि लड़की स्कूल के लिए तयार हो रही है चलें अब इस तस्वीर की तरफ देखकर बताईए कि इस तस्वीर में क्या हो रहा है इस तस्वीर में एक बच्चा और एक बच्ची स्कूल जा रहे हैं उन्होंने अपने कंधे पर स्कूल बैग लटकाए हुए हैं इस सेंटिंस को हम इंग्लिश में ऐसे कहेंगे school, यानि एक लड़की और लड़का school जा रहे हैं, a girl and boy is going to school, फिर से पढ़ते हैं, a girl and boy is going to school, to school, यानि एक लड़का और लड़की school जा रहे हैं, girl हम कहेंगे लड़की को, boy कहेंगे लड़के को, और going का मतलब है जाना, a girl and boy is going to school, यानि एक लड़की और लड़का school जा रहे हैं, चलें अब आपने भी मेरे साथ पढ़ना है, a girl and boy is going to school, शाबबाश, चलें अब इस तस्वीर को देखकर बताईए, कि इस तस्वीर में क्या हो रहा है, इस तस्वीर में हमें एक classroom नजर आ रहा है, जिसमें कुछ बच्चे बैठ के पढ़ रहे हैं, और teacher उन्हें पढ़ा रही है, इस sentence को हम English में कहेंगे, teacher is teaching, teacher is teaching, यानि teacher पढ़ा रही है, teacher यानि उस्ताद और teaching का मतलब है पढ़ाना, teacher is teaching, यानि teacher पढ़ा रही है, अब आपने मेरे साथ पढ़ना है, teacher is teaching, शाबबाश, चलें, अब इस अगली तस्वीर की तरफ आपने देख के बताना है, कि इस तस्वीर में क्या हो रहा है, चलें, अब बताईए, इस तस्वीर में कुछ बच्चे हैं जो के खेल रहे हैं, और पीछे आपको स्कूल बस भी नज़र आ रही होगी, यानि ये बच्चे स्कूल में खेल रहे हैं, इस सेंचेंस को हम इंग्लिश में ऐसे पढ़ेंगे, Kids are playing in the school ground, यानि बच्चे स्कूल के मैदान में खेल रहे हैं, Kids are playing in the school ground, चलें फिर से पढ़ते हैं, Kids are playing in the school ground, यानि बच्चे स्कूल के मैदान में खेल रहे हैं, अब आप भी मेरे साथ पढ़िए, Kids are playing in the school ground, चलें अब इस तस्वीर को देख कर बताईए, इस तस्वीर में आपको क्या नजर आ रहा है, एक बच्चा है जो के स्कूल से अपने घर जा रहा है, यहाँ पीछे आप देख सकते हैं, स्कूल है, और वो स्कूल से बाहर निकल चुका है, और अपने घर की तरफ जा रहा है, इस सेंटेंस को हम इंग्लिश में ऐसे कहेंगे, A boy is going back to home from school, यानि एक लड़का स्कूल से खर जा रहा है, चले हम एक बार फिर से पढ़ते हैं, A boy is going back to home from school, यानि एक बच्चा अपने घर वापस जा रहा है, स्कूल से, होम का मतलब है घर, गोइंग का मतलब है जाना, और बैक का मतलब है वापस, यानि एक बच्चा घर जा रहा है स्कूल से, अब आपने भी मेरे साथ पढ़ना है, A boy is going back to home from school, बहुत खूब, इस वीडियो में आपने क्या सीखा? इस वीडियो में आपने पिक्चर स्टोरी से मतलब सीखा, यानि आपने तस्वीर देखकर, इंग्लिश में उसका sentence बनाया, यानि हमने इंग्लिश में इस तस्वीर को describe किया, या इस तस्वीर से मतलब बताया, अब आप इस वीडियो को दुबारा देखें, और साथ में इंग्लिश के इन जुमलों को दोहराने की कोशिश कीजिए, इस तरह आप बहुत जल्द इंग्लिश के ये sentence या जुमले सीख जाएंगे।